दोस्तों ये है मेरे पास जियो कीपैड फ़ोन और इसको लॉन्च हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, ये लगभग तीन या चार महीने पहले लॉन्च हुआ होगा। लेकिन यहाँ पे जियो ने अगेन यहाँ पे फिर से कीपैड फ़ोन यहाँ पे लॉन्च कर दिया जो कि प्राइमा नाम से है। और हम लोग को देखना ये है कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा I mean जो कीपैड फ़ोन है वो आपके लिए सही रहने वाला है। और आज की इस वीडियो में हम बेसिकली इन दोनों के बीच में कंप्लीट क्लियर कंपेरिजन रिव्यू करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो कलर्स ऑप्शन है वो यहाँ पे जो प्राइमा वाला है इसमें आपको दो कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन जो मेरे पास जो है इसमें आपको ये खाली आपको सिंगल कलर के साथ ही मिलेगा जो कि ब्लैक कलर वाला ऑप्शन है। इसके बाद अगर यहाँ पे फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पे दोनों ही फोन्स की जो बॉडी है वो कंप्लीट आपको प्लास्टिक की ही देखने को मिलेगी और आपको मैट फिनिश मिल जाती है, तो फिर जो डिज़ाइन है वो काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगा। सिंगल कैमरे का सेटअप मिल जाता है, बाकी आपको जियो की ब्रांडिंग भी आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद अगर यहाँ पे थिकनेस और वेट की बात करें तो फिर वो लगभग सेम है, लेकिन ये जो मेरे पास जो है इसकी जो थिकनेस है वो थोड़ी सी कम है, यानी कि ये फ़ोन थोड़ा सा पतला है कंपेयर टू प्राइमा वाला फोन। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें इन the box content की तो वो सब कुछ सेम है, लेकिन जो क्वालिटी है उसमें थोड़ा सा फर्क आपको देखने को मिलता है। जैसे कि आपको दोनों ही फोन्स में बैक कवर तो देखने को नहीं मिलेगा इन the box में, लेकिन जो बैटरी है वो आपको इन the box में मिल जाती है अलग से। लेकिन जो चार्जर जो है, जो प्राइमा जो कि अभी लॉन्च किया गया है, इसमें आपको सिर्फ सिर्फ ढाई वॉट का ही खाली चार्जर मिलता है, लेकिन जो मेरे पास है इसमें आपको साढ़े तीन वॉट का चार्जर मिल जाता है। तो चार्जर की क्वालिटी इसमें बेटर है। बाकी ईयरफोन्स नहीं मिलते और केबल की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो चार्जर जो है उसके अटैच ही केबल है, तो फिर वहाँ पे आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। बाकी सिम ट्रे इजेक्टर पिन भी देखने को नहीं मिलती है, क्योंकि जो बैक पैनल है वो रिमूव हो जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें बैटरी बैकअप चार्जिंग की, तो फिर जो बैटरी बैकअप चार्जिंग जो है, ये जो मेरे पास जियो वाला फोन है इसका बैटरी बैकअप थोड़ा सा बेटर रहने वाला है। बाकी चार्जिंग स्पीड भी इसकी बेटर है, क्योंकि यहाँ पे आपको दो हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है। लेकिन जो अभी जो लॉन्च किया गया है इसमें आपको सिर्फ सिर्फ अट्ठारह सौ एम एच की खाली बैटरी मिलती है। और मैं इसको यहाँ पे यूज़ कर ही रहा हूँ, तो फिर आपको आराम से मतलब जो बैटरी बैकअप है आपको अच्छा मिल जाता है। मतलब इतना भी अच्छा नहीं है आपको, मतलब हैवी यूज़ अगर आप लोग करते हैं तो फिर आपको ये फ़ोन दिन में एक बार तो चार्ज करना ही पड़ जाएगा। तो फिर यहाँ पे कुछ ऐसा आपको देखने को मिलता है। अगर आप लोग नॉर्मल यूज़ करते हैं, जैसे कि कॉलिंग हो गया, मैसेज हो गया, व्हाट्सएप हो गया, तो फिर आपका ये फ़ोन एक दिन से ऊपर चल जाएगा। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कैमरास की, तो फिर यहाँ पे जो पहले वाला जो जियो फ़ोन जो कि मेरे पास है, ये जो है इसका कैमरा बेटर है, क्योंकि इसमें बैक में आपको दो मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। लेकिन जो अभी जो लॉन्च किया गया जो कि प्राइमा वाला है, इसमें आपको सिर्फ सिर्फ वीजीए कैमरा मिलता है जो कि जीरो पॉइंट थ्री मेगापिक्सल का है। बाकी वीडियो शूट आप लोग दोनों ही फ़ोन से तो सिर्फ सिर्फ यहाँ पे थ्री जी पी वाली क्वालिटी खाली आप लोग यहाँ पे शूट कर पाएंगे। लेकिन अगर यहाँ पे सेल्फी की बात करें तो फिर आपको दोनों ही फोन्स की जो सेल्फी है मिल जाती है, अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ सिर्फ जीरो पॉइंट थ्री मेगापिक्सल की खाली सेल्फी मिलती है। तो फिर अब मैं फाइनली आपको ये जो मेरे पास जियो कीपैड फोन है इसके मैं आपको कुछ रिजल्ट आपको शो कर देता हूँ, आप लोग देख लीजिए। मतलब मैंने इतना ज़्यादा अच्छा एक्सपेक्टेशन यहाँ पे मैंने नहीं रखी थी, क्योंकि मतलब आप लोग डिटेल्स और डायनेमिक रेंज में इतना ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। एक्सपोजर कंट्रोल भी मतलब ठीक ठाक है, लेकिन जो बैक कैमरे के जो फोटोज़ हैं वो देखिए यहाँ पे मतलब एक तरह से यूजेबल है। मतलब आप लोग अगर यहाँ पे कुछ दिखाना चाहते हैं किसी को तो दिखा पाएंगे, थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी में आपको फोटोज मिल जाती है, लेकिन सेल्फी उतनी कुछ खास नहीं है। लेकिन बैक कैमरा इसका खास है। लेकिन अगर प्राइमा की बात करें तो फिर आपको इसमें बैक में भी दो मेगापिक्सल का कैमरा देखने को नहीं मिलता, तो फिर वहाँ पे क्वालिटी आपको इतनी ज़्यादा बेटर देखने को नहीं मिल पाएगी। तो फिर कैमरे के लिए आप लोग ये जो मेरे पास है इसी की तरफ जाइए। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें डिस्प्ले की, तो यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं किए गए। आपको दोनों ही फ़ोन्स में 2.4 इंचेस की स्क्रीन मिल जाती है, जो कि कीपैड फ़ोन के हिसाब से काफ़ी बड़ी स्क्रीन है। बाकी जो डिस्प्ले की जो टाइप है वो आपको यहाँ पे Q V G A T F T L C D panel देखने को मिलता है। मतलब अगर आप लोग सामने से देखेंगे तब तो आपको कलर्स काफ़ी बढ़िया मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप लोग थोड़ा सा भी दाएं बाएं होंगे तो फिर जो गोस्टिंग इफेक्ट नहीं होता है वो आपको देखने को मिलेगा, तो वहाँ पे आपका एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं रहेगा। सामने से बैठ के देखिए तो काफ़ी बढ़िया आपको जो कलर्स हैं, बाकी जो एक्सपीरियंस आपका काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें परफॉर्मेंस की, तो फिर देखिए परफॉर्मेंस आपको दोनों ही फ़ोन्स में इतनी ज़्यादा आपको खास देखने को नहीं मिलेगी। हालांकि क्वालकॉम वाली चिपसेट आपको देखने को मिलती है जो कि काफ़ी बढ़िया होती है। जैसे कि ये जो एप्लीकेशन जब आप लोग इसमें लोड करेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखा रहा हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे सेटिंग खोली, बैक किया, फिर मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट पे गया, बैक किया, जियो स्टोर खोला। अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें सॉफ्टवेयर की, तो ये पार्ट दोनों ही फ़ोन्स का काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि आपको दोनों ही फ़ोन्स में काई ओएस देखने को मिल जाता है। जैसे कि आपको जियो सिनेमा जैसे एक्सक्लूसिव फीचर्स मिल जाते हैं, बाकी जो जियो पे हो गया और जो जियो टीवी, जियो सावन, जियो गाना, ये सभी कुछ मिल जाएगा। प्लस आपको यहाँ पे जियो का स्टोर भी देखने को मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप लोग यहाँ पे एप्लीकेशंस भी डाउनलोड कर पाएंगे। बाकी आपको जो प्रीमियम जो एप्लीकेशंस होती हैं जैसे कि YouTube, WhatsApp, Facebook, Google assistant भी, जैसे ये सभी ऑप्शन आपको दोनों ही फ़ोन्स में मिल जाएंगे। तो फिर यहाँ पे कीपैड फ़ोन के हिसाब से अगर आप लोग देखते हैं तो फिर ये दोनों ही फ़ोन किसी किसी स्मार्टफोन से कम नहीं है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो फिर आपको फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक तो नहीं मिलेगा, लेकिन जो वाईफाई है वो आपको मिल जाता है, लेकिन सिंगल बैंड है, डुअल बैंड नहीं है। और ब्लूटूथ का भी वर्जन जो है काफ़ी ओल्ड वाला मिलता है, लेकिन ब्लूटूथ आपको दोनों ही फोन्स में देखने को मिल जाता है। Three point five M M audio का भी सपोर्ट मिल जाएगा। बाकी सिम ट्रे नहीं मिलती है, लेकिन अगर आप लोग इसकी बैटरी निकालेंगे तो फिर आप लोग यहाँ पे आपको दो स्लॉट मिल जाएंगे, एक आपको सिम लगा सकते हैं, एक में आपको लोग यहाँ पे मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे। लेकिन जो सिम जो लगेगा वो खाली जियो ही खाली सिम सपोर्ट करेगा, बाकी कोई और जैसे एयरटेल हो गया, वी हो गया, वो सपोर्ट नहीं करेगा। बाकी फाइव जी दोनों फोन्स नहीं है, खाली फोर जी ही का खाली ऑप्शन मिलता है। बाकी आपको दोनों ही फोन्स में सिंगल स्पीकर मिलता है, लेकिन काफ़ी लाउड वॉल्यूम है।
दोस्तों अब हम इसकी स्पीकर की टेस्टिंग करने वाले हैं। वॉल्यूम फुल करने जा रहे हैं हम।
बाकी आपको आईपी रेटिंग नहीं मिलती, लेकिन जो एनएफसी का सपोर्ट है वो आपको जो नया जो फ़ोन लॉन्च हुआ है जो कि प्राइमा नाम से, इसमें नहीं मिलता। लेकिन जो ओल्ड वाला जो कि मेरे पास है इसमें आपको एनएफसी का सपोर्ट मिल जाता है। आईआर ब्लास्टर नहीं है, एफएम रेडियो है। बाकी टॉर्च जो है वो मुझे प्राइमा जो कि नया जो फ़ोन लॉन्च हुआ है उसकी मुझे बेटर लगी, क्योंकि आपको इसमें बैक साइड में टॉर्च मिल जाती है। लेकिन इसमें जो मेरे पास है इसमें ऊपर की साइड टॉर्च है, तो वो इतनी मतलब टॉर्च के हिसाब से तो यूजफुल है, लेकिन जब फोटोज़ खींचेंगे तो अंधेरे में इतनी अच्छी फोटोज़ नहीं आ पाएंगी। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें वेरिएंट और रेट की, तो फिर यहाँ पे दोनों ही फ़ोन यहाँ पे आपको सिंगल वेरिएंट के साथ में देखने को मिल जाएंगे, जिसमें आपको पाँच सौ बारह एम बी की रैम और चार जी बी की इंटर, इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। लेकिन जो प्राइस रेट है वो प्राइमा जो कि अभी लॉन्च किया गया इसकी काफ़ी ज़्यादा रखी गई है। मतलब ये फ़ोन अगर 2000 के आसपास होता तो मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया डील लेकर के आ सकता था, लेकिन जो मेरे पास जो है ये आपको 1500 से लेकर के सत्रह अठारह सौ तक की आराम से देखने को मिल जाएगा। इसके बाद अब यहाँ पे फाइनली बात करते हैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की कि आपको कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए। देखिए यहाँ पे मेरे हिसाब से तो ये जो मेरे पास है यही आप लोग बाय कीजिए, क्योंकि इसमें जो फीचर्स है वो आपको थोड़े से बेटर मिल जाते हैं। जैसे कि आपको इसमें जो बैटरी चार्जिंग है वो थोड़ा सा बेटर मिल जाता है, कैमरे के रिजल्ट बढ़िया मिल जाएंगे, एनएफसी का सपोर्ट मिल जाता है, कम प्राइस रेट में देखने को मिल जाता है। और दोस्तों अगर आपको ये वाला फोन बाय करना है जो कि मेरे पास कीपैड वाला फोन है, तो इसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है जिसमें मैंने हर एक चीज में डिटेल में बात की है। तो, तो दोस्तों I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आएगा, तो वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे।